अल्यकून सामा जाहिद के गार्डन में यह देखें यह मेरे भिंडी के पोदें लेकिन इन्हें कुछ प्राब्लम हो गया है मैंने दवा स्प्रे की है इनके पीछे कुछ कीड़े लग गये थे और नए पत्ते देखें आप निकल रहा है नए फूल निकल रहा है माशाला एक निकी से बिंडी मिलिये और एक यह बिंडी तकरिबन यह देखें कच्छी है अच्छा जब एसे एक एक बिंडी निकलती है न मैं इसमें चाड मसाला लगा के तवेया पर रखती हूँ और खा लेती हूँ बिंडी के नीचे से भी फूट रहे हैं माशाला बिंडी के कुछ वो भी हैं पोदे लेकिन बारा गार्डन में कुछ ऐसा ही चल रहा है देख रहे हैं आप टोकरियां काफी खाली हो गई है यह तीन यह चार यह भी एक बिंडी का पोदा है जो लगा हुआ है हमने इसको लिटा दिया है इसको मैं सही करके बाद में डंडे के साथ लगाऊंगी यह मिर्ची के पोदे जो ठीक चल तो रहा है माशाला मेरे गार्डन में फ्लावरिंग विट पर काफी हो रही है लेकिन देखते हैं फ्रूटिंग अब मोसम जैसा थोड़ा शंडा शंडा सा शायद फ्रूटिंग होती रहे और यह वह फुल्दपेरी है जो मुझे बड़ी अलोबिया की फलिया निकलते हैं कीडा सा और आता है जो कलिया काट देता है इस तरफ मिर्ची के पोदे और इस तरफ दिखाऊं तो यह भी मिर्ची के पोदे और माशाला यह देखें यह खुब्सूरत येलो फूल निकला है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है यह देख काडन में कुछ ना कुछ इस वक्त कटिंग टाइप चल रही है जो हम काट काट के जो है टेहनिया यह देखें यह मोटी-मोटी टेहनिया मुझे काटनी है ताके मैं ले जाकर दूसरी जगा लगा सकती हुए यह अब इसमें जो है नहीं चलेंगी क्योंकि जगा नहीं है इनमे यह देखें यह इतनी बड़ी-बड़ी टेहनिया अब इसमें नहीं चलेंगी यह मैंने वहां मट्टी तियार किये एक टब है एक कटोरा है उसके अंदर यह तमाम टेहनिया ले जाकर मैं लगा दूंगी और यह तो फुल दुपेरी है जनाम कि जितनी भी टेहनिया कटिंग करें और लगाते जाएं आइए चलती जाएंगी अब यह फ्लावर हाली मैं इसलिए कटिंग करनें के ताकि यह और होब अच्छे से फैल जाएं ताकि इनकी जो भी टेहनिया आप निकले फो सही निकले इस पसक्रेश्य आप अब इनमें फ् कोई खाद भी दी जाए अच्छा जनाब और इस तरफ दिखाऊं तो यह हमारी पनीरी चल रही है यह मिर्ची की पनीरी यह बाकी पनीरिया में चल दें थोड़ा थोड़ा इनको मुझे पानी देना है फिर इन्हें यहां से निकाल के किसी इसी जगा पर शिफ्ट करना है जहा है हमारे कमल के पत्ते कितने बड़े बड़े माशा अल्ला निकल रहे हैं देखें और बहुत खुब्सूरत लगते हैं यह जनाब एक मचली पर आ गई यह मर गई है यह कैसे मर गई यह लग रहा है बिल्ली ने इसके साथ काम किया है कि अब इसमें और नाजर नहीं आ रहे हैं मुझे छुप जाती है वैसे वह अब हरहाओ कि यह भी फुल दुपेरी है इनमें से भी कुछ कटिंग लेकर हम इनमें एड़ कर सकते हैं कि यह साथ साथ जहें मिक्स मिक्स फुल दुपेरी बन जाएगी और यह मैंने पुदीने को यहां थोड़ा सा इस पुदे के साए में रखा है और कुछ साया इससे मिलता रहता है कि अच्छा जनाब यह एक लोकी है यह तूरी है इसको मैंने सीड़ बनाने के लिए रखा यह देखें अब मैं इसे उतारने लगी हूं कि इसकी बेल जो है यह सूख गई है बिलकुर लेकिन सीड़ फिर भी बन जाएगा यह देखें यह इसको पकड़ावा इसको तार बड साइस की इसको मैंने इसलिए रखा कि मैं इसके सीड़ बनाऊंगी अब मैंसे नीचे जाकर रख दूंगी तो सीड़ बन जाएंगे इंशाला लिए मुझे लाइक करें